Hello students, this is IP class for class eleventh. आज हम लिस्ट एंड डिक्शनरी के बारे में पढ़ेंगे। स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले लिस्ट के बारे में अगर हमने बात करनी है तो आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। जो लिस्ट है वो स्क्वायर ब्रैकेट में बनती है। लिस्ट, लिस्ट का डाटा टाइप है जो वो हम स्क्वायर ऐसे वाले ब्रैकेट में बनाते हैं। The data type list is an order to sequence which is a mutable, mutable है जिसको हम चेंज कर सकते हैं, and made up of one or more elements, unlike a string which consists of only character. A list can have element of different types of such as integer, इसमें integer, float, string, tuples और even another list, uh, हम क्रिएट कर सकते हैं। A list is very useful to group element of mixed data type. ये मिक्स्ड डाटा टाइप इसमें होता है। इसमें नंबर भी आ सकते हैं, स्ट्रिंग भी आ सकते हैं एंड, uh, करेक्टर भी यहाँ पे इसमें स्टोर करवा सकते हैं। Element of list are enclose in a square bracket and are separate by comma. सारी ही वैल्यूज कॉमास के द्वारा सेपरेट होती हैं। यहाँ पे इसकी एग्जांपल दी हुई है। लिस्ट, एक लिस्ट बनाइए, एक वेरिएबल देके एक लिस्ट बनाइए जिसमें हमने वैल्यूज स्टोर करवाई हैं 2 4 6। फिर उसको बा-, उसके बाद प्रिंट कमांड दे के प्रिंट, प्रिंट करवाया तो ये वाला रिजल्ट उसका आ गया। सेकंड देखते हैं लिस्ट 2, ये वेरिएबल लिया, इसमें हमने स्क्वायर ब्रैकेट लगा के ये लिस्ट एंटर करवा दी, प्रिंट लिस्ट 2। अब ये सेम ऐसा प्रिंट कर दिया इसने, जो वैल्यू हम एंटर करते हैं वैसे ही ये प्रिंट कर देती है। आगे दे, देखते हैं मिक्स्ड, जो मिक्स डाटा टाइप है। देखो इसमें क्या है, इंटीजर 100 है जो, ये फ्लोटिंग डाटा टाइप है, ये स्ट्रिंग डाटा टाइप है, तीनों को ये इसने प्रिंट करवा दिया। नेस्टेड लिस्ट, लिस्ट में एक और लिस्ट है। देखो ये पहली लिस्ट है, इसके अंडर 1, ये वाली 2, ये वाली 3, 3 लिस्ट हैं, प्रिंट लिस्ट 4। इसने तीनों की तीनों लिस्टें ये प्रिंट करवा दी। तो ऐसे हम लिस्ट के अंडर जो लिस्ट प्रिंट करवाते हैं उसको बोलते हैं नेस्टेड लिस्ट। उसके बाद accessing element in a list. मान लो कि आपने एक लिस्ट बनाई हुई है, उसमें से कोई एक आप एलिमेंट उठाना चाहते हो तो उसके लिए आपको इंडेक्स वैल्यू देनी होगी। जो लिस्ट की फर्स्ट वैल्यू होती है उसकी इंडेक्स वैल्यू होती है 0, सेकंड की 1 होती है, जो थर्ड होती है उसकी 2, फोर्थ वाले की 3, एंड फिफ्थ वाली की फोर, सिक्स्थ वाली की फाइव। तो अब हमने return first element of the list, अगर फर्स्ट एलिमेंट एक्सेस करना है तो हम ये वाली कमांड देंगे, लिस्ट ब्रैकेट में डालेंगे जीरो, ये है उसकी इंडेक्स वैल्यू। जैसे ही हम इंडेक्स वैल्यू प्रिंट करवाएंगे लिस्ट में से फर्स्ट वाला जो है एलिमेंट वो प्रिंट हो जाएगा। ऐसे अगर थर्ड करवा रहे हैं, थर्ड पे क्या है एट, एट प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद लिस्ट फिफ्टीन, अब देखो लिस्ट हमारी कहाँ तक थी, फाइव तक, तो यहाँ पे फाइव फिफ्टीन प्रिंट किया है तो यहाँ पे इंडेक्स एरर आ गया, आउट ऑफ रेंज आ गया कि ये रेंज से बाहर है। List one plus four, list one and list four, इसमें क्या है कि first element and fourth element को का सम करवाया है। फर्स्ट एलिमेंट क्या है फोर, यहाँ पे फर्स्ट इंडेक्स है, ठीक है, ये मत कह देना ये तो जीरो पे है टू वाला, तो four and ten, four and ten का हमने सम करवाया, सॉरी इसमें क्या है वन प्लस फोर ये फाइव हो जाएगा, इंडेक्स कितना हो गया फाइव, तो फाइव पे कौन सी वैल्यू है ट्वेल्व। इसमें ये नहीं देखना कि फर्स्ट एंड फोर्थ का अलग से नहीं देखना, इसका सम करेंगे वन प्लस फोर, उसके बाद इसका जैसे फाइव आया, फाइव इंडेक्स वैल्यू पे कितना है ट्वेल्व, तो आंसर आ गया ट्वेल्व। अब देखेंगे लिस्ट माइनस वन, जैसे कि ये लिस्ट है two four six eight ten, ten थोड़ा दूर चला गया, टेन एंड ट्वेल्व। जब हम माइनस से देखेंगे तो माइनस वन है ये वाला, ये माइनस टू है, ये माइनस थ्री है, ये माइनस फोर है, ये माइनस फाइव है एंड ये माइनस सिक्स है। अगर हम इस साइड से देख रहे हैं, अगर हम इस साइड से देख रहे हैं तो यहाँ पे जीरो इंडेक्स है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है।
तो हमने, हमें बोला गया है कि माइनस वन हमने प्रिंट करवाना है लिस्ट में से, तो माइनस वन वैल्यू क्या होगी, ट्वेल्व। तो ये ट्वेल्व आंसर आ गया इसका। उसके बाद length of the list is assign to length, length assign करनी है। एक एन नाम का वेरिएबल ले लिया जिसमें प्रिंट करवाना है लेंथ लिस्ट। ये लेंथ वाला फंक्शन क्या करता है, जितनी भी इसमें वैल्यूज़ हैं उनको काउंट करके एक नंबर प्रोवाइड कर देता है वेरिएबल को। इसमें कितनी वैल्यूज़ हैं, इसमें सिक्स वैल्यूज़ हैं। सिक्स वैल्यू एन में एंटर होंगी तो प्रिंट करवा देगा six. Get the list element, last element अगर हमने प्रिंट करना है तो ये भी हम एन माइनस वन लगा लेते हैं, तब भी हमारा लास्ट एलिमेंट है, क्योंकि ये टोटल सिक्स है। सिक्स में से ये देखो N six minus one five, five वाला इंडेक्स का क्या आ गया ट्वेल्व। तो ऐसे भी हम गेट कर सकते हैं। Get the first element of the minus N लिखेंगे तो फर्स्ट एलिमेंट हमें मिल जाएगा अगर माइनस से करेंगे। आगे लिस्ट आर म्यूटेबल। म्यूटेबल का हमने पढ़ा था कि म्यूटेबल चेंज हो सकती है अगर कुछ उसमें एडिटिंग करें। In Python list are mutable, it means that the content of the list can be change after it's has been created. एक बार इसको क्रिएट कर लें तो उसका कंटेंट चेंज हो जाता है। हम एक कलर वाली लिस्ट को टाइप कर रहे हैं, list one red green blue orange. इसमें से वो कहता है ओवर राइट करो कि फोर्थ एलिमेंट को चेंज करना है हमने। फोर्थ एलिमेंट मान लो कि ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, थर्ड है एंड ये फोर्थ है। अब इसमें से इंडेक्स वैल्यू के अकॉर्डिंग देंगे हम zero one two. Fourth value का इंडेक्स कितना है, थ्री, इसका इंडेक्स थ्री है। तो लिस्ट थ्री इक्वल टू ये स्ट्रिंग वैल्यू तो कोट्स में लगेगी। जब स्ट्रिंग वैल्यू होती है तो इसके ऊपर कॉमास होते हैं, अगर नंबर वैल्यू तो ऐसे ही हम लिखते हैं। तो यहाँ पे हमने लिखा ब्लैक कि ऑरेंज की जगह पे हमारा ब्लैक आ जाए। फिर उसके बाद हमने दोबारा इसको प्रिंट करवाया, लिस्ट वन को प्रिंट करवाया, तो हमारा ये यहाँ पे प्रिंट हो गया, चेंज हो गया। इसका मीनिंग ये है कि ये वाली जो लिस्ट होती है ये म्यूटेबल होती है, इसको हम चेंज कर सकते हैं। उसके बाद है लिस्ट ऑपरेटर्स। सिंबल ऑपरेटर्स क्या होते हैं, मैथमेटिकल सिंबल्स, मल्टी का हो गया, प्लस का हो गया, माइनस का हो गया, डिवाइड का हो गया। तो ऐसे सिंबल्स भी इनके ऊपर लगा सकते हैं। कौन कैसे करना है इसका कि इनको सम कैसे करना है।
ये वाली लिस्ट फर्स्ट है हमारी एंड ये वाली सेकंड है। दोनों को list one and list two कर दिया। पहले फर्स्ट वाली के एलिमेंट आ जाएंगे, फिर सेकंड वाली के एलिमेंट, ये सम हो जाएगा। ऐसी कलर का किया हुआ है, दोनों कलर्स वाली लिस्टें, ये वाली थर्ड एंड फोर्थ, ये दोनों ऐड हो गई। उसके बाद आगे क्या है, यहाँ पे अलग अलग वैल्यूज़ है, एक लिस्ट दी हुई है, एक स्ट्रिंग दिया हुआ है। देखो लिस्ट वैल्यू दी हुई है, एक स्ट्रिंग, उनका दोनों को का सम कर रहे हैं। Can only concat list not string to list. String नहीं कॉन्कैट नहीं कॉन्कैट नहीं हो सकता, ओनली लिस्ट कॉन्कैट हो सकती है, ऐड हो सकती है। उसके बाद है रिपीटेशन, कि एक ही वर्ड को हमने रिपीट में टाइप करवाना है। हमारा लिस्ट में हेलो है, list one multi by four, इसका मतलब ये फोर टाइम इसको प्रिंट करवा देगा। लिस्ट की पावर की तरह ये काम करेगा, लिस्ट की वैल्यू फोर टाइम ये प्रिंट करवा देगा। उसके बाद है मेंबरशिप। मेंबरशिप में क्या होता है कि लिस्ट में ये देखेगा जो वैल्यू हमसे पूछ रहे हैं वो क्या लिस्ट में है या नहीं। लिस्ट हमारी है रेड, ग्रीन, ब्लू कलर उसने लिए हुए हैं। ग्रीन इन लिस्ट, ये पूछ रहा है कि ग्रीन है लिस्ट में, यस ट्रू। फिर सेकंड इसमें ये वाला कलर इसमें नहीं है तो फॉल्स। सेम है not in, not in में क्या है रेड, ग्रीन, ब्लू। अब देखो ये वाला तो कलर है ही नहीं इसमें तो ट्रू है। ग्रीन है इसमें बट फॉल्स है। उसके बाद स्लाइसिंग करनी। स्लाइसिंग का मतलब ये होता है कि अगर मेरी लिस्ट है फाइव एलिमेंट्स हैं, उनमें से मैंने बीच वाले दो या तीन एलिमेंट निकालने हैं या लास्ट वाला निकालना है तो उसको स्लाइसिंग बोलते हैं। लिस्ट है ये हमारे, इसमें कलर है one two three four five six seven colours दिए हुए हैं। हमें बोला गया है subject from index two to five, two to five हमने प्रिंट करने हैं फ्रॉम लिस्ट। तो टू टू फाइव कैसे करेंगे, लिस्ट वन टू, फिर हाइफन लगाएंगे, फिर सिक्स, टू से लेके सिक्स। ये वाली जो फंक्शन होता है टू टू सिक्स, ये एक कम वैल्यू प्रिंट करवाता है। जो लास्ट में अगर सिक्स लिखा हुआ है तो फाइव तक प्रिंट करवाएगा। टू से चलेगा। टू कौन सा है हमारा, ये देखो ये हमारा जीरो इंडेक्स पे है, ग्रीन हमारा वन पे है, ब्लू हमारा टू पे है। उसके बाद ये थ्री फोर, फिर येलो फाइव, ठीक है। हमने टू से फाइव तक प्रिंट करवाना है तो ब्लू से लेके येलो तक ये हमारे फाइव प्रिंट हो गए। तो ऐसे हम इसकी स्लाइसिंग कर सकते हैं।
आगे एक स्टेप वैल्यू होती है। यहाँ पे हम क्या करते हैं, जैसे ज़ीरो सिक्स टू लिखा हुआ है। लिस्ट में से ये क्या करेगा, ज़ीरो से स्टार्ट करेगा। लास्ट वैल्यू सिक्स मतलब के फाइव तक जाएगा और टू का मतलब है स्टेप, एक एक स्टेप स्किप करता जाएगा। ज़ीरो के बाद ये वन छोड़ के टू पे जाएगा, टू छोड़ फिर थ्री छोड़ के फोर पे जाएगा। ये स्टेप वैल्यू होती है, बीच में से एक वैल्यू को स्किप कर देगा। जैसे रेड प्रिंट करवाया, उसके बाद इसने ग्रीन छोड़ दिया, फिर ब्लू प्रिंट करवाया, फिर ये छोड़ दिया है, मैजेंटा प्रिंट करवाया। तो ऐसे ये हम प्रिंट करवा सकते हैं, ये स्लाइसिंग होती है। उसके बाद ट्रावर्सिंग लिस्ट, लिस्ट को ऐसे प्रिंट करवाना है कि एक के बाद एक जो आइटम है वो सीक्वेंस में लाइन में आए। उसके लिए हम फॉर लूप लगाते हैं। फॉर लूप हमने पढ़ा है। लिस्ट में ये वैल्यूज़ हैं, फिर for item in list, for item, ये फॉर जो फ़ंक्शन है एक एक आइटम इसको प्रिंट करवाने के लिए देगा आइटम के थ्रू। तो पहले रेड फिर ग्रीन ऐसे करके ये एक सीक्वेंस में प्रिंट हो जाएगा। तो ये हमारा लिस्ट था। कुछ ये वाले फ़ंक्शन आप पढ़ लेना। उसके बाद हमारा जो स्टार्ट होगा वो होगा डिक्शनरी। डिक्शनरी पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। Thank you, have a nice day.